हेलो फ्रेंड, मैं Brajesh Kumar official YouTube channel G O V T यानी गवर्नमेंट जॉब्स फॉर यू में आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में Librarian के 20 पद और पीटीआई के 20 पद यानी टोटल 40 पद के बारे में बताने वाले हैं। यह जो 40 पद हैं सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। वैकेंसी भी अच्छी है, पद भी अच्छा है। तो आज ही यह नोटिफिकेशन आया है, एक अच्छी वैकेंसी है यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं। सबसे पहले बात करें कि पीटीआई यानी फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर के लिए 20 पद हैं और Librarian का 20 पद हैं। तो इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित किया गया है। इन सभी पद के लिए डिटेल जानकारी के लिए क्या करना है कि आपको वीडियो को अंत तक देखना है, यानी वीडियो को जरूर देखना है, तभी पूरी जानकारी प्राप्त होगी। तो अब हम बात करें इसमें जो पद हैं, तो यहाँ पे देखिए जो हैं फिजिकल ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर के लिए टोटल 20 पद हैं। कैटेगरी वाइज डिटेल जानकारी आप देख सकते हैं। और Librarian के लिए टोटल 20 पद हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक कैटेगरी वाइज जानकारी दिया गया है। तो यह डिटेल जानकारी आप कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। इस पद के लिए हम बात करें जो क्वालिफिकेशन है, सबसे पहले कि क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। तो पीटीआई के लिए जो क्वालिफिकेशन है, master degree in physical education and sport या physical education and sport science, 55% अंक के साथ में फॉलोइंग ग्रेडिंग सिस्टम इसमें है, जिसमें record of having represented the university या college at the inter university या इंटर कॉलेज कॉलेजिएट कंपटीशन कंपटीशंस हैं। इसके अलावा द स्टेट या अदर नेशनल चैंपियनशिप और बिसाइड मतलब नेट सेट या पीएचडी में से कोई एक होना कंपलसरी है इस पद के लिए। यानी नेट सेट या पीएचडी आपके पास है तो आप अप्लाई तभी कर पाएंगे। इस बात को आपको विशेष ध्यान रखना है। जो भी आपके नेट सेट या पीएचडी है, यानी पीएचडी आपके पास है तो रेगुलेशन 2009 और 2016 के अनुसार होना चाहिए। इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित किया गया है। इसके बाद जो Librarian का पद है, Librarian पद के लिए जो क्वालिफिकेशन मांगा है, master degree library information science में 55% अंक के साथ में फॉलोइंग ग्रेडिंग सिस्टम है, जिसमें क्या है कि नेशनल लेवल टेस्ट क्वालिफाई होनी चाहिए, यानी UGC के द्वारा या एनटीए के जो द्वारा जो नेट को कराया जाता है वह क्वालिफाई कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकता है। या राजस्थान सेट हैं तो आप अप्लाई करेंगे, क्योंकि यह वैकेंसी राजस्थान में ही आया हुआ है। या आपके पास पीएचडी होल्डर आप हैं तो आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, लेकिन जो भी पीएचडी की डिग्री है रेगुलेशन 2009 और 2016 के अकॉर्डिंग होना चाहिए। तो इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित किया गया है। यहाँ पे जो है एक डिफिनेशन दिया है जिसमें good academic record for the post of librarian according to letter जो है 9 फरवरी 2024 ऑफ संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट, यानी यह जो संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट है इसी में आवेदन आमंत्रित है। पिछले साल भी वैकेंसी आई थी Librarian के कुछ पद थी, जिसमें गुड एकेडमिक रिकॉर्ड में सभी क्वालिफिकेशन जो है एवरेज एटलीस्ट 55% अंक मांगा हुआ था, इसमें भी सेम कंडीशन रखा गया है।
यानी आपके पास ग्रेजुएशन है या हाई स्कूल इंटर ग्रेजुएशन है तो 55 परसेंट जो है वो होना ज़रूरी है। यहाँ पे लिखा है कि मास्टर डिग्री 55 परसेंट अंक होना ज़रूरी है और साथ में 50 परसेंट अंक जो है ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है। इसके बाद हाई स्कूल इंटर और इक्विवेलेंट जो क्वालिफिकेशन है सब में 50 परसेंट अंक या 55 परसेंट अंक हैं, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। तो इसलिए जो विशेष ध्यान रखें इस बात का कि वही कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं जिसका 50 या 55 परसेंट से ज़्यादा है, वही कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसी अच्छी है, सब चीज़ अच्छा है, पद भी अच्छा है, बीस पद है Librarian का, लेकिन जो क्राइटेरिया रखा गया है थोड़ा हाई लेवल का क्राइटेरिया रखा गया है। यदि यह क्राइटेरिया आप फुलफिल नहीं करते हैं तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। यह जो नोटिफिकेशन है आज ही नोटिफिकेशन आया है और इस वीडियो को मैं बना रहा हूँ। एप्लीकेशन शुल्क की मैं बात करूँ तो जनरल कैटेगरी में जो है छः सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में चार सौ रुपये एस सी एस टी कैटेगरी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी यानी और दिव्यांग के लिए भी चार सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है जो राजस्थान से बिलोंग करते हैं। यह जो वैकेंसी है, जो वैकेंसी है इसकी हम बात करें तो यह जो वैकेंसी है RPSC के द्वारा आया है नोटिफिकेशन। टोटल पद की बात करें यानी सिलेबस एग्जामिनेशन की बात करें तो पेपर जो है सब्जेक्ट कंसर्न सब्जेक्ट से रिलेटेड पचहत्तर प्रश्न पूछा जाएगा और तीन घंटे का पेपर होगा। और पेपर सेकंड जो है पचहत्तर अंक का होगा, तीन घंटे का पेपर है। और पेपर थर्ड है जनरल स्टडी है जो राजस्थान का पचास प्रश्न पूछा जाएगा, यानी पचास अंक का पूछा जाएगा और दो घंटे का होगा। इस तरह से दो सौ प्रश्न पूछा जाएगा और दो सौ अंक का आपका पेपर होगा। यहाँ तक तो समझ में आ गया। इसके अलावा जो है चौबीस अंक का इंटरव्यू रखा गया है। यदि आप अप्लाई करते हैं सब चीज़ अच्छा है तो इंटरव्यू के लिए ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फोर अंक डिसाइड किया गया है। तो इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित किया गया है। इसके अलावा इस पद के लिए और जो डिटेल जानकारी है, क्वालिफाइंग मार्क्स रिटन टेस्ट से रिलेटेड और भी जो डिटेल जानकारी है, इंटरव्यू से रिलेटेड जो डिटेल जानकारी है, सभी डिटेल जानकारी आप नोटिफिकेशन पढ़कर प्राप्त कर सकते हैं। तो इस तरह से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ सकते पढ़ सकते हैं। अदरवाइज इस चैनल के द्वारा जो वेबसाइट बनाया गया है वहां पर जाकर आप डिटेल जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए जो प्रोसेस है, तो देखिए एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए आपको क्या करना है कि S S O I D पे आपको जाना है। यदि आप पहले से अप्लाई किए हैं तो उसको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको वहाँ से एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे। और राजस्थान में वन टाइम रजिस्ट्रेशन प्रोसेस रखा गया है, यानी आप पहले से जो रजिस्टर हैं इस S S O I D पे और एक बार एप्लीकेशन शुल्क पे कर दिए हैं तो आपको पुनः एप्लीकेशन शुल्क पे करने की रिक्वायर नहीं है। तो इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित किया गया है। यदि आप इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए मैं आपको बताया हूँ कि आपको क्या करना है। आपको डायरेक्ट आपको क्या करना है कि आप जाएंगे S S O I D पे, वहाँ से ओ टी आर यानी वन टाइम रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आपको फिल करना है। वन टाइम रजिस्ट्रेशन के थ्रू आपको लॉगिन करना है, एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है।
एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की जो अंतिम तिथि है 10 अप्रैल 2024 रात्रि को 12 बजे तक आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। यानी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना अभी शुरू नहीं हुआ है। 12 मार्च 2024 से लेकर 10 मार्च सॉरी 12 मार्च 2024 से लेकर 10 अप्रैल 2024 रात्रि को 12 बजे तक आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। और यह जो वैकेंसी है Rpsc यानी राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर के द्वारा आवेदन आमंत्रित किया गया है, जो संस्कृत शिक्षा कॉलेज के लिए कॉलेज विभाग में आवेदन आमंत्रित है, यानी संस्कृत शिक्षा विभाग में आवेदन आमंत्रित है।